आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर, the Himalayan study YouTube channel पर। और इस समय की ब्रेकिंग न्यूज आई है, इलाहाबाद हाई कोर्ट का आदेश। जैसा कि हमने आपको बताया था कि 16 मई 2022 को इलाहाबाद हाई कोर्ट में सुनवाई होनी थी कि बीएड अभ्यर्थी प्राइमरी में मान्य होंगे या नहीं, तो इसके आदेश के संबंध में जानकारी आ चुकी है। और दूसरी सूचना होगी वीडियो में, UPSI भर्ती गड़बड़ी से परेशान, Sectional पास Mains exam की मांग की गई है। तो इन सही पॉइंटों पे हम चर्चा करने वाले हैं इस वीडियो में। और जो लोग हमारे इस चैनल पर नए हों वह सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ हमारे इस चैनल के माध्यम से मिलते रहें। तो देख सकते हैं आप ये, जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में जानकारी दी थी कि 16 मई 2022 को कोर्ट में सुनवाई होनी है। जैसा कि बीटीसी अभ्यर्थी की ओर से इसमें याचिका डाली गई थी प्राइमरी में बीएड अभ्यर्थी को बाहर करने के लिए, तो इसमें जो है इस सुनवाई का सीरियल नंबर सत्तावन था और इसमें कोर्ट नंबर बत्तीस दे रखा है, देख सकते हैं आप ये। तो इसके संबंध में इस समय न्यूज आई है कि इसमें आज मॉर्निंग में प्रक्रिया शुरू हुई थी इसके संबंध में, लेकिन इसके बाद क्या हुआ था कि लंच होने की वजह से फिर ऐसा लगा कि लंच के बाद इसमें प्रक्रिया शुरू होगी, तो लेकिन आज इसमें इसमें कोई निष्कर्ष नहीं निकल पाया है। तो देखिए इसके संबंध में जानकारी मिली है, आज इलाहाबाद हाईकोर्ट में बीएड बीटीसी मामले की सुनवाई हुई, जिसमें सुबह 11 बजे सुनवाई के बाद 2 से 3 मिनट तक सुनवाई के बाद केस को रिवाइज्ड लिस्ट में अटैच किया गया और लंच के बाद सुनवाई जारी थी। हमारा केस सत्तावन नंबर पे लिस्टेड था और कोर्ट में चार बजकर आठ मिनट तक शाम को सुनवाई चली। आखिरी सुनवाई सीरियल नंबर चौवन तक हुई है और इसमें दे रखा है और हमारे केस की सुनवाई नहीं हो पाई है। कल केस सप्लीमेंट्री के यानी कि फ्रेश लिस्टेड हो जाएगा। यानी कि कहने का मतलब ये है, ये जो सुनवाई होनी थी ये नंबर था आपका 57, लेकिन जो शाम तक जो सुनवाई हुई है चौवन नंबर तक हुई है, 54 नंबर तक। तो इसमें जो है अब कल इसमें सुनवाई होगी या फिर इसमें कल या परसों जैसे ही कोई जानकारी हमें मिलेगी सुनवाई के संबंध में, तो आपको इसी चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर आपको जानकारी दे दी जाएगी। और आपको बताएँ कि अगर ये सुनवाई में जो भी प्रक्रिया या फिर जो भी डिसीजन निकलता है वो आपको जानकारी मिल जाएगी। लेकिन आपको बताएँ कि इस संबंध में जो भी है कि प्रक्रिया की प्राइमरी में बीएड अभ्यर्थी शामिल होंगे या नहीं, इसमें सर्वमान्य जो डिसीजन होगा वह सुप्रीम कोर्ट का होगा। ये आप ध्यान रखें, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में जुलाई 2022 में डेट पड़ी हुई है जिसमें सुनवाई होनी है, जो कि पूरे इंडिया में ये मान्य होगा फैसला। और जो भी इसमें इलाहाबाद में होता है, यानी कि इलाहाबाद हाईकोर्ट में डिसीजन, वो इसमें आपको जानकारी मिल जाएगी। लेकिन कई राज्यों में विवाद हैं, जैसे पश्चिम बंगाल और राजस्थान में, हिमाचल प्रदेश में और बिहार जैसे राज्यों में कि प्राइमरी में बीएड अभ्यर्थी शामिल ना किए जाएं। तो जैसे ही कोई अपडेट आएगी आपको जानकारी मिल जाएगी। लेकिन अभी कोई ये नहीं कह सकता कोई व्यक्ति भी कि प्राइमरी में बीएड अभ्यर्थी शामिल रहेंगे या नहीं। अभी इसके संबंध में किसी के पास कोई जानकारी नहीं है। और आप लोग जो हैं इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर कर दिया करें ताकि सभी को जानकारी मिल जाया करें। और इसके बाद हम बात करेंगे दूसरी महत्वपूर्ण सूचना की। तो देखिए, सूचना आई है UPSI भर्ती के संबंध में, जो कि इस समय यानी कि इसमें मेडिकल चल रहा है। तो अभ्यर्थियों ने क्या देखिए इसमें एप्लीकेशन लिखी है मुख्यमंत्री जी को, और इसमें विषय लिखा UPSI 2021 भर्ती परीक्षा में हुई स्कैम की जांच के संबंध में। इसमें लिखा है 12 नवंबर 2021 से 2 दिसंबर 2021 तक UPSI की ऑनलाइन परीक्षा हुई। हाल ही में जारी आंसर की में पता चला है कि बहुत से अभ्यर्थियों के 160 में से एक सौ बावन, तिरपन, पचपन, एक सौ सत्तावन, एक सौ अट्ठावन, एक सौ उनसठ परसेंट तक सही हैं। यह तो संभव नहीं है महोदय। परीक्षा के मध्य एसटीएफ द्वारा लग, यानी कि लगातार कई सॉल्वर गैंग को पकड़ा गया था, जबकि यह एजेंसी कई राज्यों में बैन है। तो ये अभ्यर्थियों ने जो है एप्लीकेशन लिखी है मुख्यमंत्री जी को, और इसके संबंध में आगे भी महत्वपूर्ण जानकारी दे रखी है। तो आगे हम इसमें दे, देखते हैं। तो देखिए इसमें लिखा है लड़कों लड़कों ने ट्विटर पर भर्ती बोर्ड को अवगत कराया था कि परीक्षा में गड़बड़ी हुई है और इसकी जांच की मांग की थी। भर्ती बोर्ड से जांच का आश्वासन दिया गया था। जब 15 अप्रैल को रिजल्ट आया था, कट ऑफ बहुत ज़्यादा चली गई थी। इससे पता चलता है कि भर्ती प्रक्रिया में जांच की आवश्यकता है। यदि जांच न हो तो इसमें लिखा है अगर जांच नहीं हो पाती है तो Sectional पास जो अभ्यर्थी उनका Mains exam करा लिया जाए, यानी कि जो Sectional पास अभ्यर्थी है उनका Mains exam करा लिया जाए। एजेंसी और भर्ती बोर्ड नहीं चाहता है कि जांच हो, क्योंकि योगी जी के नेतृत्व वाली सरकार में जांच हो जाएगी तो कई लोगों की नौकरियां चली जाएंगी। महोदय से निवेदन है कि UPSI की विशेष जांच की जाए, जिससे लाखों विद्यार्थियों का भरोसा मेहनत पर कायम रहे। धन्यवाद। तो इसमें लिए लिखी गई है एप्लीकेशन मुख्यमंत्री जी को। तो इसमें यानी कि जैसे ही कोई और भी डिसीजन आएगा या फिर कोई न्यूज़ मिलेगी तो आपको और जानकारियाँ इसी चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर हम आपको जानकारी दे देंगे। लेकिन इसमें सबसे अहम बात है, Sectional पास जो अभ्यर्थी हैं उनका Mains exam करने की बात कही गई है अभ्यर्थियों की ओर से। अब ये ऐसा होता है या नहीं होता है, इसकी जानकारी आपको आगे मिलती रहेगी। तो देखते रहिए आप लोग हमारा channel The Himalayan Study YouTube channel. धन्यवाद। और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें।